वे लोग जिनकी शनी की साड़े साती है या फिर धनू वरशिक और मकर राशी वाले शनी की साड़े साती से परिशान है तो ऐसे लोग हर शावन सुमवार को रुद्राभिशेक अवश्य करे और शिवलिंग के सामने बैठ कर शनी के बीज मंत्र का जब करे इसके अलावा उन् सुन्दरकांड का पाड़ भी करना चाहिए आईए इसी के साड़ जानते हैं राशी के अनूसार कैसे करे पूजन मेश राशी मेश राशी के लोगों को तामबी के लोटे में जल लेकर उसमें थोड़ा सा गुड मिलाकर शिवजी का अभिशेक करना चाहिए साथ ही भगवान शिव को लाल फूल अर्पित करने चाहिए व्रश राशी व्रश राशी के लोगों को दूद और जल के मिश्रंट से शिवलिंग का भिशेक करना चाहिए इस दोरान चांदिया स्टील के लोटे का उप्योग करे तांबे के बरतन से दूद समर्पित नहीं करते हैं साथ ही व्रश राशी के लोगों को शिवलिंग पर दही, सफेट चंदन, सफेट फूल और चावल अर्पित करने चाहिए मिथुन राशी मिथुन राशी में जन्में लोगों को भगवान भुलेनात की पूजा तीन बिल्व पत्रों से करनी चाहिए आप शिवलिंग का भिशेक गन्ने के रस से कर सकते हैं, इससे आपको विशेश लाब होगा करक राशी करक राशी में जन्में लोगों को घी से भगवान शिव का अभिशेक करना चाहिए आप अगर कच्चा दूद शिव जी पर अर्पित करेंगे तो आपको आपकी इच्छा पूर्ती में सहायता मिलेगी सफेच चंदन से शिव जी का तिलक करे सीह राशी सीह राशी में जन्में लोगों को भगवान शिव का अभिशेक गुण मिश्रित जल से करना चाहिए आप भगवान शिव को गेहू अर्पित करेंगे तो आपको विशेश लाप होगा कन्या राशी कन्य राशी में जन्में लुगों को भोले नात को प्रसंद करने के लिए गन्य की रज से अभिशेक करना चाहिए शिव लिंग पर बिल्व पत्र और भांग के पत्ते चढ़ाने चाहिए तुला राशी तुला राशी के लोगों को भगवान शेव की कृपा प्राप्त करने के लिए शावण मास में आने वाली मास सेख शिवरात्री पर इत्र, फूलों से सुगंधित जल या तेल से शिव का अभिशेख करना चाहिए साथ ही शह दर्पित करने से लाब होगा ब्रशिव राशी वालों को पंचामरत से भगवान शेव का अभिशेख करना चाहिए ऐसा करने से आप पर भगवान शेव जल्दी प्रसन हो सकते हैं धनुराशी धनुराशी के लोगों को भगवान शिव का भिशे केसर या हल्दी युक्त दूद से करना चाहिए साथ ही शिवलिंग पर बेल पत्र और पीले फूल अर्पित करे मकर राशी मकर राशी के लोगों को काले तिल से भगवान शिव का भिशे करना चाहिए इससे आपको भगवान शिव की कृपा प्राप्त होगी कुमराशी कुमराशी के लोगों को भी मकर राशी के लोगों की तरह ही भगवान शिव पर काले तिल अरपित करने चाहिए साथ ही गंगा जल से शिव जी का अभिशेक करना चाहिए इससे जीवन के कश्ट और संकर दूर होते हैं मीन राशी मीन राशी के लोगों को भगवान शिव पर और शिवलिंग का अभिशेक करते समय पीले रंग के फूल अर्पित करने चाहिए साथ ही पीली मिठाई का भूख भगवान शिव को लगाना चाहिए